वेल्कम बेक टू माई निव वीडियो तो दोस्तों आज हम आपको ले चलते हैं माउंट आबो के मन मोहिनी कॉम्पलेक्स में ये खुबसूरत विल्डिंग्स ये बहुत ही खुबसूरत प्लेस है दोस्तों और इस प्लेस की सब्दों में कलपना करना मस्किल है इतना खुबसूरत है और बाहे वातावरण से बिल्कुल मुक्त है यहाँ पे ना किसी तरह का सोरगूल है ना किसी तरह की आवाज है बहुत ही शांत वातावरण है वाहे प्रदोसर से पूनताय है मुक्त बहुती सुन्दर और सक्ष प्लेस है जहां पर रह करके आत्म अनुभूती और परमात्म अनुभूती दोनों बहुत सहिस तरीके से अनुभव की जा सकती है तो ऐसे कुपसूरत प्लेस पर आप सभी का तहे दिल से स्वागत है हम आपको हर बार कहते हैं कि आप एक बार ब्रह्मा कुमारिज के माउंट आवू हेड़ कौर्टर में जरूर आए दुनिया में आप स्वर्ग देखना अगर चाहते हैं तो वो साइदा और कहीं नहीं होगा आप बहुत सारी उची मारते देखने को मिल जाएंगी बहुत सारे बगीचे खुपसूरती तो आपको दुनिया में कई जगे मिलेगी लेकिन वो परम सामती वो परमात्म अनभूती जो करना चाहता है वो दुनिया में कहीं नहीं मिलेगी पैसे लगा करके हम उची बिल्डिंग्स खुपसूरती तो बना सकते हैं दिजाइनर घर महल मन्या सब कोच इकठा कर सकते लेकिन जो परम सामती जो मिलती है दोस्तों वो विस्व के किसी कोने में नहीं मिलेगी आपको यह मैं वादा और चैलेंज करता हूं जहां पर स्वयम भगवान आकर के अपना सर्वस लुटाते हूं ऐसी सुन्दर जगे साइद दुनिया में नहीं देखी हमने आप देख रहे हैं यह प्राक्रतिक सौन्दर रहे तो आपको सब कहीं मिलेगा लेकिन एकता भाई चारे सिभरी दुनिया साइद ऐसी दुनिया परमात्मा ही बना सकता है तो आप सबी से मेरा अनुरोध है कि आप एक बार ब्रह्मा कुमारीज के सेंटर पे या माउंट आवो एक बार जरूर आएं तो ये खुपसूरत प्लेस जहां पर रहे करके पहुत सारी अन्भोती की जा सकती है ये तो हम दोस्तों हम आपको वो अनुभव तो नहीं करा सकते इस वीडियो के माध्यम से लेकिन आप इसको देख कर अंदाजा जरूर लगा सकते हैं कि यहां पर कितना अच्छा लगता होगा कितनी शामती होगी सारे काम यहां पर बहुत ही सामती पूर्वक संपन होते हैं सोचिए जहां पर 20,000 एक साथ रहते होँ माँ पर आवाज ना होँ माँ लडाई ज्जगड़ा ना होँ ऐसा हो सकता है लेकिन यह संबव है 20,000 लोगों का खाना इतनी सामती पूर्वक बनता है एक साथ इतनी सामती पूर्वक रहते हैं कि हम आपको इस फीडियो के माध्यम से तो बताई नहीं सकते हूँ यह देखिए कितनी सारे जामुन लगे हुए हैं कितनी सुन्दरता है पहाडों के बीच कहते हैं अरावली पहाडों के बीच बसा यह खुब सूरत मधुवन जहां पर गोप गोपिकाई रास करते हैं विचरन करते हैं यहां तो देवी देवताएं चैतन्य में विचरन करते हैं इतनी खुब सूरत दुनिया फरिस्ताएं से लगते हैं ना मराने ना खाने की चिंता सब कुछ अच्छा है तो ऐसी दुनिया में जाने के लिए कितना अच्छा लगता होगा मन सोच के पर फुलित हो जाता है दोस्तो खुब सूरत ये नजारे जो आखों को इतनी सी तलता परदान करते हैं मन करता है बस यहीं बस जाएं यहीं रह जाएं ये तो प्राकृतिक सौंदर रहे है अच्छा लेकिन यहां की जो शांती है फिर पुना कहेंगे कि उसको हम सब्दों में नहीं बता सकते जो फीलिंग है उसे हम आप तक नहीं पहुचा सकते हैं तो कृपया एक बार माउंट आप इस पावन भूमी पर आप आवस से पधारे ये मॉडल बच्चों के लिए ये बहुत ही अच्छा देखने के लिए कि लिए कितना अच्छ लग रहा है और ये पूरा पहाड़ों पे ही बना हुआ है I hope कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें सेयर करें अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली सभी वीडियो आपको सबसे पहले मिन सकें